सबको जय मसीह की। मैं हूँ पास्टर Shyam और आपका स्वागत है Hope Channel Hindi में, और मैं आपका स्वागत करता हूँ इसके साथ ही आज के Sabbath School लेसन में। हम मेरे बहन भाइयों मुख्य शीर्षक की ओर देखें तो इसका मुख्य शीर्षक है तीन स्वर्गदूतों का संदेश, और आज हम इस मुख्य शीर्षक के ग्यारहवें लेसन में पहुँच चुके हैं इस दूसरे त्रिमास में। और आज हमारे साथ इस वार्तालाप में सहयोगी हैं हमारे अतिथिगण डॉक्टर रेबेका जी, और मैं आपका स्वागत करता हूं पास्टर जॉनसन जी, आपका भी स्वागत है। परमेश्वर के इस वार्तालाप को जो हम करते हैं आपका बहुत स्वागत करता हूं मैं। आ, हम लोग जो हैं अपने इस Sabbath School के अंदर पिछले लेसन में हमने शैतान का अंतिम धोखे के विषय में देखा था। आज जो है हम एक, एक बहुत ही जो विशेष बात है उस पर ध्यान देंगे, वो है परमेश्वर की मोहर और पशु की छाप। ये दो भागों में विभाजित है। हम आज पहले भाग को देखेंगे और इसके बाद में अगले हफ्ते हम लोग दूसरे भाग में जाएँगे। पादरी साहब, आपसे मैं पूछना चाहता हूं और इस विषय में आप प्रकाश डालें कि क्या है ये पशु, परमेश्वर की मोहर और पशु की छाप।
ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। प्रकाशित वाक्य उसके सात अध्याय और उसकी दूसरी और तीसरी आयत में इसके बारे में विवरण किया गया है कि प्रभु की, परमेश्वर की जो मोहर है और पशु की छाप के बारे में है। परमेश्वर नहीं चाहता कि उसके लोगों पर पशु की छाप पड़े।
छाप
वो चाहता है कि मेरी मोहर उन पर लगे, क्योंकि वो मेरे लोग हैं, वफादार लोग हैं, रास्तबाज लोग हैं। इसलिए मैं पढ़ना चाहता हूं प्रकाश वाक्य उसका सात अध्याय और उसकी दो और तीसरी आयत। फिर मैंने एक और स्वर्गदूत को जीवित परमेश्वर की मोहर लिए हुए पूरब से ऊपर की ओर आते देखा। उसने उन चार स्वर्गदूतों से जिन्हें पृथ्वी और समुद्र की हानि करने का अधिकार दिया गया था, ऊँचे शब्दों से पुकार कर कहा, जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथे पर मोहर ना लगा दें, तब तक पृथ्वी और समुंदर और पेड़ों की हानि ना ना पहुंचाना जिन पर मोहर दी गई है। मैंने उनकी गिनती सुनी है, अर्थात इज़राइल की संतान है। यहां हम देखते हैं कि परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर की जो हमारे लिए मोहब्बत है, उसने उन उन जो स्वर्गदूतों को रोका, कहा कि तुम अभी रुक जाओ।
जी
यहां देखते हैं कि अंत समय में, अंत समय में पशु की शाप जो है लगना जो है वो स्वाभाविक है, क्योंकि जो लोग परमेश्वर में नहीं मजबूत हैं, इसीलिए शैतान उनको बुला बुला के उन्हें गुमराह करता है और उन्हें कई प्रकार की लालसाएँ और उन्हें किसी कई प्रकार के तोहफों से नवाजता है ताकि वो उसकी तरफ आ जाएँ।
जी जी हम्म आ जाए।
और लेकिन उसके विपरीत जो है परमेश्वर के लोग हैं जिन पर हर प्रकार की ताड़ना की जाती है, जिन्हें हर प्रकार से पीड़ित किया जाता है, लेकिन वो परमेश्वर के प्यार और उसके राज्य में इतने मगन हो चुके हैं कि उन्हें उन चीजों से, उन चीजों से जब गुजरना पड़ता है तो वो उसे आनंद समझते हैं।
जी। प्रेरित किया जाता। बिल्कुल, बिल्कुल।
वो कहते हैं हमारे लिए आनंद है और हम निरंतर उसकी उपासना, उसकी पर, जो महिमा प्रशंसा करते रहेंगे।
जी। जी।
और ये क्यों है? क्योंकि परमेश्वर के लिए उनके हृदयों में की गहराई से प्यार जो है वो, वो जो है परमेश्वर को पकड़े हुए हैं।
जी। जी। बहुत बहुत धन्यवाद पास्टर साहब। यहाँ पर डॉक्टर साहब, डॉक्टर रेबेका जी, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ एक अटल सहन शक्ति के विषय में, क्योंकि ये मोहर उन्हीं पे आएगी, परमेश्वर की जो मोहर है, जो अपने आप को अटल रखेंगे, जो अपने आप में परमेश्वर में दृढ़ रहेंगे। तो यहाँ पे एक अटल सहन शक्ति के विषय में बात आती है इस लेसन के अंदर, तो मैं चाहता हूं आप इस पर प्रकाश डालें।
अगर हम फिर जाएँगे प्रकाशित वाक्य में, क्योंकि हमारी स्टडीज़ इसी पे चल रही है, तो प्रकाशित वाक्य चौदह के साथ में लिखा हुआ है कि उसने बड़े शब्द से पुकार के कहा, परमेश्वर से डरो और उसकी महिमा करो, क्योंकि उसके न्याय करने का समय आ पहुँचा है।
इस पे चल रही है। जी। जी। हम्म। जी। आप पहुँचा है।
तो यहाँ पे हमें एक तरह से ये बताया गया, चेतावनी दी गई है कि हमें परमेश्वर से डर के उसकी जो है आराधना और उसकी उपासना करने की ज़रूरत है।
जी। जी।
यहाँ पे हमें तीसरा फरिश्ता का जो पैगाम है वो बता रहा है कि हमें वो पशु की छाप नहीं लेनी है, ठीक है।
जी। हम्म, बिल्कुल।
रेवले प्रकाशित वाक्य चौदह का बारह कह रहा है, पवित्र लोगों का धीरज इसी में है कि वो उसका आज्ञा का पालन करें और उसमें विश्वास में बने रहें।
जी। यीशु पर विश्वास करें। जी।
तो जब हम देखते हैं कि सहनशीलता, हम देखते हैं कि हम लोगों में सहनशीलता होना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
ओके, जब हमारे अंदर सहनशीलता रहेगी, ये कह रहा है यहाँ पे रोमियो आठ एक से चार में बता रहा है, जो मसीह यीशु में है उन पर दंड की आज्ञा नहीं।
हम्म। नहीं है।
कितना अच्छी बात है, जो मसीह यीशु में उनमें दंड की आज्ञा नहीं, क्योंकि वे आत्मा के अनुसार चलते हैं, पवित्र आत्मा की गाइडेंस में चलते हैं।
बहुत बढ़िया। जी। जी। जी।
फिर कहा क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह से ही तुम्हारा उद्धार हुआ है।
हम्म। उद्धार हुआ है।
ओके, ये तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है।
बिल्कुल। जी। परमेश्वर का दान।
अनुग्रह जो हमारे पास है, मसीह का अनुग्रह है, जब हम उसकी आज्ञाओं का पालन कर रहे हैं तो हमें ये देखना कि हमारा जिसकी हम उपासना कर रहे हैं वो हमारा सृष्टिकर्ता, इस पृथ्वी का बनाने वाला, आपको और मुझे बनाने वाला, और जो उसने बनाया वो सब परफेक्ट था।
जी। जी। बिल्कुल।
बिल्कुल।
आज अगर हम देखें यहाँ पे जो आखिरी जो चल रहा है युद्ध, माल युद्ध कह दीजिए, परमेश्वर के लोगों में और शैतान के लोगों में।
जी। हम्म। जी।
पशु जो है पूरी अपनी कोशिश में लगा हुआ है कि परमेश्वर के लोगों को क्या करे, भड़काए, भरमाए उन्हें, और उनको अगर वो ऐसे नहीं मानते तो उनको क्या करना है, सजा देनी है, तड़पाना है, सताना है, ताकि वो परमेश्वर के रास्ते से अलग हट जाए।
भड़काए। जी, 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 बिल्कुल। सजा जी, जी, बिल्कुल। अ, धन्यवाद मैम इस अच्छे से बातों के लिए। यहाँ पर हम देखते हैं कि जब शैतान ने देखा कि आ, उसका जो है कोई जोर नहीं चल रहा, तो उसने क्या कर दिया, व्यवस्था को ही बदल दिया ताकि लोग जो है परमेश्वर से अलग होते जाएँ और वो परमेश्वर की आज्ञाओं में, उसकी शिक्षाओं में अटल ना रह पाए।
हम्म, बदल दिया, बदल होते होते बिल्कुल।
साथियों, हमारी ये बात, ये चर्चा यूँ ही चलती रहेगी। मिलते हैं आपसे छोटे ब्रेक के बाद। कृपया करके आप कहीं ना जाएँ, हम हमारे साथ यूँ ही जुड़े रहें। प्रिय दर्शकों, आपका स्वागत है एक ब्रेक के बाद में, और आज हम बात कर रहे हैं परमेश्वर की मोहर और पशु की छाप के विषय में। अब यहाँ पर अ, पास्टर जॉनसन जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं एक संघर्ष जो ब्रह्मांडीय संघर्ष के विषय में हम यहाँ बात करेंगे, जो चल रहा है ब्रह्मांडीय संघर्ष, उसके विषय में। जी पास्टर जी।
ब्रह्मांडीय संघर्ष एक ऐसा संघर्ष जो, जो पूरे ब्रह्मांड को हिला के रख देता है, जो पूरे ब्रह्मांड में एक बहुत बड़ा संघर्ष है। वो हम जानते ही हैं कि वो संघर्ष जो है वो परमेश्वर, उसके बेटे यीशु मसीह और शैतान के बीच में है।
जी। जी।
और यहाँ हम देखते हैं कि शैतान जो है वो बहुत दबाव, बहुत प्रेशर बनाता है कि परमेश्वर के लोग खुदावंद से टूट जाएँ और उससे जुड़ जाएँ।
बिल्कुल।
और इसी तरह प्रभु यीशु मसीह पर भी लालचन लगाए गए, उन्हें पीड़ित किया गया और क्रूस पर चढ़ाया गया।
चढ़ाया गया।
मत्ती की पुस्तक उसका 27 अध्याय और उसकी 45 और 50 में यहाँ हम देखते हैं कि मैं आयत पढ़ना चाहता, दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक उस सारे देश में अंधेर छाया रहा।
जी। जी।
तीसरे पहर के निकट यीशु ने बड़े-बड़े शब्दों से पुकार कर कहा, एले एले लमा शबातीन, अर्थात हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया।
हम्म। शब्द छोड़ जी।
ये उस वक्त की मुसीबत का समय था। प्रभु यीशु मसीह जब क्रूस पर चढ़ा दिए गए और उनका जो अटूट रिश्ता पिता के साथ था, जिस पर पिता पर निर्भर होते थे, वो भी उस वक्त जो है, उन्हें, उन, उन्होंने सहायता मांगी जिस पर वो निर्भर थे, लेकिन वो नहीं मिली ना उन्हें।
जी। जी। हम्म।
उन्होंने कहा कि यदि तेरी इच्छा हो तो मुझे क्षमा कर दे, या ये, अ, why have you forsaken me, उसने कहा मैं, मेरे परमेश्वर मुझे, मुझे ऐसे क्यों, मुझे क्यों छोड़ दिया।
मुझे क्यों, मुझे क्यों छोड़ दिया? हम्म।
और ऐसी स्थिति में प्रभु यीशु मसीह भी का अपना वो विश्वास बना रहा। खुदावंद प्रभु यीशु मसीह ने किसी प्रकार का भी भय या चिंतन नहीं किया।
जी।
वो अपनी उस पीड़ा से भी गुजर गए और उन्होंने जो है गिव अप नहीं किया, वो छोड़ा नहीं।
जी। छोड़ा नहीं।
और ये प्रभु यीशु मसीह का विश्वास जो इतना सच्चा और इतना गहरा और इतना प्रतिबद्धता का था कि इससे शैतान की सारी जो, अ, उसकी सारी जो चालें थी, सारी जुगतें थी, वो सारी फेल हो गई और उन्होंने हिला के रख दिया पूरे पृथ्वी को।
चालें थी। जी। जी। पृथ्वी को, बिल्कुल, बिल्कुल।
और हम कहते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के जो लोग हैं वो भी विश्वास के साथ दिन बाय दिन जो है बुरे या अच्छे समय में गुजरेंगे और उनका विश्वास बना रहेगा।
जी। हम्म, बिल्कुल। जी।
गलातियां उसके तीन बाब और ग्यारह में वो कहता है the just shall live by faith. कहता बहुत समय का ये भ्रामक संघर्ष होगा, उन्हें लगेगा कि हम अभी भी मर जाएँगे, या ये जो कह रहे हैं ये सही है शैतानी ताकतें, लेकिन कहते वो सिर्फ विश्वास पर जीवित रहेंगे। The just shall live by faith.
बिल्कुल, बिल्कुल।
और ये जो संघर्ष है चला हुआ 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 है और इसका जो समय है वो अब है, ताकि हम आने वाले समय में अपने विश्वास को मजबूत रखें, ताकि अनंत काल में हमारे जीवन जो है वो प्रतिफल हमें दे, हम फलदारी बने।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। अ, यहाँ पर जो है हम देखते हैं कि एक, अ, संघर्ष जो चल रहा है, जिस विषय में पास्टर जी ने बताया, और ये संघर्ष कोई छोटा नहीं था। जब यीशु मसीह ने प्राण त्यागे तो पूरी पृथ्वी जो थी उस समय वहाँ जो जगह थी कांपने लग गई और बहुत ही एक अलग ही मंजर था। और देखा जाए तो सब इस युद्ध में, इस संघर्ष में जो थे शामिल थे। मैं, मैं आपसे जानना चाहता हूं, यहाँ पर अधर्म की, अ, बंदिश के विषय में हम कुछ देख रहे हैं कि अधर्म की कुछ बंदिशें हैं, इस लेसन के अंदर बात आती है, तो मैं चाहता हूं आप इस पे प्रकाश डालें, क्या है ये अधर्म की बंदिशें?
अ, जैसे कि हम देखते आ रहे हैं प्रकाशित वाक्य चौदह में, और ये अधर्म धर्म, धर्म में, में विश्वास नहीं करने वाले लोग, वो धर्मी लोगों पे अपनी बंदिशें डालेंगे।
जी। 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 जी।
वो ये चाहेंगे कि झूठे भविष्यवक्ताएँ जो हैं, झूठी रीति रिवाज जो है, वो धर्मी लोग उसको माने, अगर नहीं मानेंगे तो उनके ऊपर बंदिश लगाई जाएगी।
हम्म। माने। बिल्कुल, बिल्कुल,
लेकिन यहाँ पे ये भी कह रहा है कि सताहट के समय परमेश्वर अपने लोगों की रक्षा करेगा, जो परमेश्वर की आज्ञा का पालन करते हैं और उस पर विश्वास करते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बड़ी क्लियरली, चाहे कितनी सताहट आए, बंदिशें कितनी आ जाए हमारे पर, लेकिन परमेश्वर हमें उसमें से निकाल के ले आएगा।
जी। जी। जी।
ये पशु का जो प्रहार है वो परमेश्वर के लोगों के खिलाफ है।
जी।
अजगर जिसे हम कहते हैं, जिसको आसमान से गिराया गया।
जी। गिराया गया।
और ये जो धर्मियों की जो सताहट है वो नई नहीं है।
हम्म।
538 से 1798 तक जो है लोग जो है उनको जलाया गया, उनको जो है उनके बच्चों को मार दिया गया, उनके सामने आंखें निकाल ली, और कुछ लोग जो है जंगल में चले गए जहाँ पे उनको परमेश्वर ने बचा के रखा।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल। जी। जी।
ये 1260 साल तक उनका जो है सताहट उनको होती रही।
सताहट उनके बनी रही।
Bible उनसे छीन ली गई, और Bible वो अगर जो Bible पढ़ रहा है उसको जो है एकदम मृत्युदंड।
जी। हम्म।
तो ये ऐसी सताहट जो है ये नई नहीं है मसीही लोगों के लिए जो कि मर गए हैं मसीह में।
हम्म। जी।
उनके लिए परमेश्वर ने स्वर्ग का मुकुट रखा हुआ है।
जी।
तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि ऐसे पर्सिक्यूशन के समय हम अपने आप को जो है मसीह में बना के रखें।
जी। मसीह में बना
अगर हमारा विश्वास कमज़ोर पड़ जाता है तो हमारी जो सहन शक्ति है वो बाहर ख़त्म हो जाएगी, और वो शैतान जो है वो इतना ज़्यादा फोर्स करेगा, अपना अधिकार जमाएगा हमारे ऊपर कि हम जब कमज़ोर पड़ जाएंगे विश्वास में तो हमारे पास कोई चारा नहीं है सिवाय उसके कि हम उसकी बातों का क्या करें, सम्मान करें।
जी। खत्म हो जाएगी। जी। जी बिल्कुल।
तो यहाँ पे जो है बताया गया है कि पर्सिक्यूशन जो है ऐसा आने वाला है जबकि लोग ना कुछ खरीद पाएंगे ना बेच पाएंगे।
हम्म, बेच पाएंगे।
उनके माथे पर या हाथ पे जो है पशु की छाप होनी ज़रूरी है।
जी, जी, जी।
अगर उन्होंने पशु की छाप नहीं ली है, इसका मतलब यह है कि हम लोग कह रहे हैं कि सैटरडे जो वर्शिप है, जो मसीही लोग स्पेशली एडवेंटिस्ट चर्च जो बड़े स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं, उनके लिए सताहट का समय बहुत ही भयंकर होगा।
जी। हम्म। जी बिल्कुल। जी।
हमें विश्वास में बने रखना है, क्योंकि पशु जो है पूरी कोशिश बनाएगा, उसके पास एक ही चारा है, संडे लॉ।
जी। जी। संडे लो।
और मसीहियों को सताना है तो संडे लॉ को उसको काबू में लाना है, लेकिन परमेश्वर अपने लोगों को बचा के रखेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बचाता है। बहुत बहुत धन्यवाद इस अच्छे, अ, बातों के लिए। अ, सच में परमेश्वर का वचन भी इस विषय में कहता है, अ, यीशु मसीह, अ, मत्ती 24 के अंदर इस चीज को बताते हैं, कहते हैं कि प्रार्थना करो कि ना वो सैबत का दिन हो और ना वो सर्दियों का समय हो जब तुम्हें भागना पड़े उस सताहट के अंदर।
हम्म, आया भागना पड़े, बिल्कुल।
मैं धन्यवाद देना चाहता हूं आपका इन अच्छी बातों के लिए। दर्शकों, आप कहीं मत जाइएगा, क्योंकि हमारी ये बातें, ये परमेश्वर के वचन, अ, की जो बातें चल रही हैं, ये यूं ही बनी रहेंगी। मिलते हैं आपसे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
दर्शकों, आपका फिर से स्वागत है Sabbath School के इस पाठ के अंदर, और आज हम बात कर रहे हैं परमेश्वर की मोहर और पशु की छाप। बहुत सारी बातें हमने पहले और दूसरे सेगमेंट में देखी है कि किस तरीके से परमेश्वर अटल शक्ति, अटल सहन शक्ति के विषय में बात करता है, किस तरीके से ब्राह्मणीय संघर्ष को हमने देखा, किस तरीके से हम इस बातों को देख रहे हैं। अब जो है हमारा बात आती है जो मेमने के पीछे हो लेते हैं, ऐसे लोग जो मेमने के पीछे हो लेते हैं।
हम्म, हम्म।
आ, मैं पादरी साहब आपके पास आना चाहूंगा और जानना चाहूंगा क्या वचन कहता है इस विषय में।
देखिए, यहाँ हम देखते हैं कि मेमने के पीछे हो लेते हैं और प्रकाश वाक्य उसके तेरह और में देखते हैं कि जो, अ, पहला पशु है उसे, अ, खास जो है वो शक्ति जो है वो शैतान की तरफ से दी गई है और वो जगह जाता है और बड़े चतुर तरीके से जो है वो, अ, जो है वो अपना, अ, खेल जो है वो खेलता है और वो चाहता है कि प्रभु यीशु मसीह को वो मार दे पैदा होने के समय।
दी गई है।
तभी हम देखते हैं कि हेरोदेस बादशाह जो था उसने ये कह दिया कि सब जो, अ, उस समय, उस समय जो छोटे बच्चे थे, जो मेल थे, उन्हें मरवा दिया जाए या उन्हें मरवा दिया जाए कि उसने ये जो है, अ, डिक्री जो है ये निकाली थी।
दो साल से छोटे थे। जी जी बिल्कुल निकाली।
और हम देखते हैं कि ये इस प्रकार के जो है ये कार्य जो है करता है पहला पशु, और इसे, इसे शैतान ने पूरी ताकत दी है कि ये उसे, अ, जो है मारना चाहता है, खत्म करना चाहता है।
जी
लेकिन इस सारी पीड़ा में से जो गुजरते हुए लोग जो हैं, जो परमेश्वर के लोग परमेश्वर को मानते हैं, सच्चाई करते हैं, शैतान हमेशा उन्हें मारना चाहता है, बल्कि उन्हें बढ़ने नहीं देता,
जी बिल्कुल।
या।
हम्म
बल्कि वो कहता पैदा होते ही इनके कुचल दो ताकि मैं अपना राज्य स्थापित कर सकूं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी
और परमेश्वर की और शैतान की यही तो लड़ाई है
हम्म।
जी
कि वो चाहता है कि मैं अपना झूठा राज्य स्थापित करूं और जो खुदावंद नहीं चाहता।
हम्म
इसीलिए वो कहता है कि है तो बहुत पीड़ा का समय, लोगों को इस पीड़ा से गुजरना पड़ेगा, लेकिन कुछ लोग जो होंगे, जो वफादार होंगे, वो मेमने के पीछे ही चलते रहेंगे।
जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
जहां जहां मेमना जाएगा वहां वहां चलते रहेंगे।
चलते रहेंगे।
और ये होता ही रहेगा कि खुदावंद प्रभु यीशु मसीह के विरोध में होंगे या उसके साथ होंगे, और जो उनके साथ होंगे उन्हें पीड़ा से गुजरना पड़ेगा।
बिल्कुल।
और यहां मत्ती दस और बाईस में कहता है कि मेरे नाम से तुम प्रताड़ित किए जाओगे, लेकिन तुम अंत में क्या हो, बचाए जाओगे।
जी। बचाए जाओगे। आमीन आमीन।
तो मेमने के पीछे तो होए रहना है, हमें चलते रहना है।
बहुत बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा विचार आपका है और Bible की इन वचनों के अंदर हम पाते हैं कि जो मेमने के पीछे हो लेगा परमेश्वर उसको जो है बचाएगा, जो उसकी शिक्षाओं के पीछे हो लेगा। मैं, मैम आपके पास आना चाहता हूं। यहां पर बताता है यीशु हमारा एकमात्र मध्यस्थ है।
हम्म,
ये जो है इस लेसन का जो है, अ, बहुत प्यारा भाग है जिसमें बताता है यीशु मसीह हमारा एकमात्र जो है वो क्या है, मध्यस्थ है।
हम्म।
मध्यस्थ है।
मैम मैं आपसे जानना चाहता हूँ, प्लीज इस पे आप थोड़ा सा प्रकाश डालें, क्या कहती है Bible और क्या कहता है परमेश्वर का वचन इस विषय में?
ये जो है यीशु मसीह हमारा मध्यस्थ या बिचौलिया भी कह लीजिए, वो आ, हमारे पिता परमेश्वर और हमारे बीच में यीशु मसीह मध्यस्थ का काम कर रहा है, ठीक है, बिचौलिया का।
जी। जी। जी।
और हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यीशु मसीह जो थे, लूका पाँच अठारह से छब्बीस में बताया गया कि वो लकवे के मरीज़ को उन्होंने चंगा किया, जिसको खाट से नीचे लाया गया।
चंगा किया, लाया गया।
और उसको जो है ये बताया गया कि यीशु मसीह को वो अधिकार था कि वो चंगाई करे, जो मर गए उनको भी जिंदा करे।
जी। करेक्ट, जिंदा करे,
तो यहाँ पे ये लोग जो हैं, यूहन्ना दस तैंतीस में जो लिखा हुआ है कि लोगों ने जब देखा कि मसीह ने ऐसे काम किए हैं और मसीह को कह रहा कि मैं मनुष्य परमेश्वर का पुत्र हूँ, मैं मसीह हूँ, परमेश्वर हूँ, परमेश्वर के समान हूँ, तो उन लोगों ने जो सोचा कि ये क्या कर रहा है, परमेश्वर के खिलाफ बोल रहा है, तो उसको जो है विरोध में उसको पत्थर मारने वाले थे और मसीह ने कहा मेरा समय नहीं आया अभी, तो वहाँ से वो चले जाते हैं।
हम्म, उसकी विरोधता कर रहा है ये। हम्म, जी।
यहाँ पे देखते हैं कि अजगर की लोग पूजा करते हैं, है ना, आ, पशु की छाप, है ना, तो वो जो है आ, परमेश्वर हमें उससे दूर रहने के लिए कहता है।
जी। पशु की इच्छा, बिल्कुल। जी।
यहाँ पे दिखाया गया है कि आ, पोप जो है आ, ये जो है बताता है कि मैं इस धरती पर परमेश्वर का रोल है मेरा, ठीक है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
यहाँ पे प्रॉम्प्ट बिब्लियो उसमें दिया गया है, वॉल्यूम सिक्स पेजेस कैथलिक का ये वो है वर्णन। पोप लियो थर्टीन जो है वो अपने आप में बताते हैं कि जितने भी पोप्स इंक्लूड उनको भी मिला के हमारे पास ये अधिकार है इस पृथ्वी पर कि हम परमेश्वर की जगह ले सकते हैं। अगर हम देखें रोमन कैथोलिक चर्च में कि प्रीस्ट है ना, प्रीस्ट जो है वो मनुष्य और परमेश्वर के बीच में बिचौलिया का काम करता है।
जी। जी।
प्रीस्ट वो कहता है कि मेरे पास ये अधिकार दिया गया है कि मैं लोगों के पापों को क्षमा करूं, जो कि सही नहीं है।
सही नहीं है।
वो भी पापी है, वो भी मनुष्य है, वो भी परमेश्वर का बनाया हुआ इंसान है।
हम्म, जी।
तो एक पापी दूसरे पापी की कैसे क्षमा कर सकता है?
कैसे क्षमा कर सकते हैं?
वो कैसे बिचौलिया हो सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये जो झूठी शिक्षाएं हैं पशु के घराने से, वो जब निकल कर आती है तो लोग बगैर सोचे समझे उन नीतियों पे, उन रीति रिवाजों पे चल पड़ते हैं।
जी। जी। जी।
ये सो भूल जाते हैं कि हमारा बिचौलिया यीशु मसीह है और वो परमेश्वर और हमारे बीच में है।
जी। जी। जी, बिल्कुल।
अभी यीशु मसीह आसमान में है, वो हमारा बिचौलिया का काम कर रहा है, क्योंकि वो न्याय में है, वो खड़ा हुआ कि मैंने इसके लिए अपनी जान दी है और इसके पापों को जो है क्षमा किया जाए, तो वो ऑलरेडी बिचौलिया है।
जी। काम कर रहा है, बिल्कुल। जान दी है, बिल्कुल। बिल्कुल।
मगर एक आदमी पृथ्वी पे बिचौलिया नहीं हो सकता, जो कि पशु ने उसको जो है अधिकार दिया है।
जी, बिल्कुल। जी।
ये दोनों में अंतर है।
जी।
मेमना परमेश्वर का पुत्र और पशु जो अजगर है जिसको ज़मीन आसमान से गिराया गया।
जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद अ, अ, रेबेका मैम आपका और पास्टर जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस Sabbath School के पाठ को इतने सरलता से, आसानी से हमें ब- ब- समझाने के लिए आपका धन्यवाद। दर्शकों, आपका भी मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने बड़े दिल से, बड़े ही उम्मीदों से इन वचनों को सुना है। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आप इसको वचन को अपने तक ना रखें, बल्कि अपने मित्रों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवारों के साथ जरूर बांटें, ताकि वो भी प्रभु की आशीष पाएं। मिलते हैं आपको अगले लेसन में। प्रभु आप सबको आशीष दे। सबको जय मसीह की।